Good morning students of class tenth Hindi medium. आज का हमारा पहला टॉपिक है computer का रेखा चित्र ब्लॉक डायग्राम ऑफ computer. जैसा कि आपको दिख रहा होगा, ये ब्लॉक डायग्राम है computer का। तो सबसे पहले हमारी कौन सी यूनिट होती है? इनपुट यूनिट। सबसे पहले जब वर्किंग स्टार्ट करते हैं हम computer पे तो हम कहाँ जाते हैं? इनपुट यूनिट, यानी कि इनपुट देते हैं पहले। और ये इनपुट हमारा कहाँ जाता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में। और जिस प्रकार का इनपुट हम करते हैं, मान लीजिए हम एएलयू से रिलेटेड करते हैं, यानी अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट। अर्थमेटिकल क्या है हमारी? मैथमेटिक्स से रिलेटेड जो भी कैलकुलेशंस अगर हम करते हैं तो ये यहाँ जाता है। और सी यू, यहाँ पे क्या होता है? सी यू. सी यू क्या करता है? सारे डाटा को एकत्रित करता है, निर्देशों को एकत्रित करता है और उसी के हिसाब से कंट्रोल रख कर सारे फंक्शंस पे कंट्रोल रखता है और निर्देश देता है। तो ये कहाँ पे होते हैं? Internal memory of CPU. Internal internal memory क्या होती है हमारी? आंतरिक मेमोरी। उसके बाद हमारा आता है आउटपुट यूनिट। आउटपुट यूनिट हमारे से क्या होता है? जब भी कोई कैलकुलेशन हो जाता है हमारा तो वो कहाँ पे जाता है? आउटपुट शो होता है, यानी कि जो भी हमारे आउटपुट डिवाइसेस हैं उन पे हमें आउटपुट उनका मिल जाता है। अब C P central processing unit में हमारा एक स्टोरेज यूनिट भी होता है, लेकिन उससे पहले हमारा क्या होता है? बस सिस्टम। बस सिस्टम क्या है? जो भी सिस्टम सिस्टम सारे संकेतों को देने का काम करता है, यानी कि पहुँचाने का काम करता है, वो हमारा क्या होता है? बस सिस्टम। यानी कि जिस, जिसके थ्रू, जिस सिस्टम के थ्रू हमें संदेश मिलते हैं या संकेत मिलते हैं, वो क्या कर, क्या होता है हमारा बस सिस्टम। और इसके बाद हमारा क्या आता है? स्टोरेज यूनिट। स्टोरेज यूनिट हमारी प्राइमरी मेमोरी है। प्राइमरी मेमोरी यानी कि जहाँ पे हम अपने कैलकुले, जब हम computer को इनपुट देते हैं और कैलकुलेशन हो रहा होता है तो वहाँ पे हमारी ये थोड़ी देर के लिए स्टोर होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? प्राइमरी मेमोरी। और फिर हमारा क्या होता है? सेकेंडरी मेमोरी। सेकेंडरी मेमोरी से मतलब हमारा है कि जो परमानेंटली हमारा स्टोरेज होता है वो हमारी सेकेंडरी मेमोरी में आता है। इन सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट क्वेश्चन में। ओके, इतना समझ में आया क्लास? ये पूरा ब्लॉक डायग्राम है computer का। अगर कोई क्वेरी हो तो आप क्लास में डिस्कस करिएगा।